स्टूडेंट्स, आज हम स्टार्ट करेंगे एक्सरसाइज 5.3 रेशियो और प्रोपोर्शन का चैप्टर है, यानी तनासुब और मतनासुब या अनुपात और समा, समानुपात। पेज नंबर 97 है। इस एक्सरसाइज को अभी फ़िलहाल बनाने का मकसद ये है कि मैंने ऑलरेडी इस चैप्टर को स्टार्ट कर दिया है 5.1, लेकिन जब अगर हम फाइनल एग्ज़ाम की बात करें माध्यमिक या हाई मदरसा, तो उसमें जो थ्री मार्क्स का एक क्वेश्चन आता है इस चैप्टर से, चैप्टर फाइव से, तो वो अक्सर एक्सरसाइज 5.3 से ही आता है या इसका जो एप्लीकेशन है उसमें से आता है। तो ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, इसलिए इसको अभी फ़िलहाल हम बना रहे हैं। और जब इसके हम शॉर्ट क्वेश्चन में जाएंगे तो उससे पहले मैं, इससे पहले जो मैंने छोड़ा है 5.1 का और 5.2 का, उसको मैं कंप्लीट कर दूंगा। ओके, तो स्टार्ट करेंगे अभी हम फ़िलहाल 5.3, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। थ्री मार्क्स का एक क्वेश्चन आपको श्योर इस चैप्टर, इस एक्सरसाइज से मिलेगा। तो पहला क्वेश्चन है, if A is to B equal to C is to D, अगर ए इज़ टू बी और बराबर हो C is to D, let us show that, तो हमें दिखाना होगा कि ये एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, इन तीनों को हमें दिखाना होगा कि ये जो लेफ्ट हैंड साइड में है इक्वल टू के लेफ्ट हैंड साइड में, ये राइट हैंड साइड के इक्वल होगा, बराबर होगा। ठीक है, तो दिखाना है यानी सो that, यानी हमें साबित करना या प्रमाण करना, इस तरह से भी हम कह सकते हैं। तो यहाँ पर जो है एक एक्सरसाइज 5.3 में एक ख़ास मेथड या विधि इस्तेमाल होता है जिसे हम कहते हैं के मेथड या के विधि। ठीक है, उसके यूज़ करके हम ये सभी को प्रूफ करेंगे। इसमें बहुत सारे भी के मेथड से ही या के विधि से बनेगा। तो पहला जो है इसको हम यूज़ करेंगे और उसके बाद ये पहला वाला हम प्रूफ करेंगे। ये L H S equal to हमको दिखाना पड़ेगा R H S, left hand side equal to right hand side. तो पहला question A square plus B square is to A square minus B square equal to होगा A C plus B D is to A C minus B D. इसको हम यूज़ करेंगे। तो हमारा जो क्वेश्चन में दिया हुआ है वो है A is to B equal to दिया हुआ है सी इज़ टू डी। तो जैसा हमें पता है कि जो रेशियो होता है या अनुपात या तनासुब, इसको हम बटा में लिख सकते हैं ना, तो इसको हम बटा में लिख लेंगे। सबसे पहले इसको लिख लेंगे ए बटा बी हो जाएगा ये इक्वल टू ये हो जाएगा सी बटा डी। अब जो है ना इसको हम कुछ मान लेते हैं, इसको अब चूँकि इसका नाम ही है के मेथड, तो इसको हमको के मान लेना पड़ता है। ठीक है, ये इक्वल टू हम मान लेंगे के, ठीक है? और यहाँ पर बगल में लिखते हैं से, यानी कह लीजिए कि ये बराबर के है, ठीक है? और ये जो के होता है ये ज़ीरो नहीं होना चाहिए और कोई आ, मतलब नॉन ज़ीरो होना चाहिए, ज़ीरो नहीं होता है, ठीक है? के ये और ये के जो है ये एक कांस्टेंट है या ध्रुवक है, ठीक है? तो इसको हम के मान लिए, तो के मान लेने से यहाँ हमें ऊपर में जो है इसका वैल्यू मिल जाएगा ए और सी का। तो ए बराबर कितना होगा? ए बराबर हो जाएगा ए के नीचे क्या है बी, इसको हम तिरछा में इंटू करेंगे के के साथ, तो ये हो जाएगा बी इंटू के, बी के, इसलिए ए बराबर हो जाएगा कितना बी के, ठीक है? कॉमा लिखेंगे। फिर सी बराबर कितना होगा ना, सी के नीचे डी है तो डी के से इंटू हो जाएगा, इस तरफ तिरछा इंटू हो जाएगा डी के, तो सी इक्वल टू हो जाएगा डी के। अब ए का जगह में हम क्या लिखेंगे, जब हम प्रूफ करेंगे ए के जगह में हम बी के लिखेंगे और सी के जगह में हम लिख देंगे डी के। इस तरह से हम प्रूफ करने में हमारा इस्तेमाल होगा। तो इसके बाद हम लिखते हैं क्वेश्चन में जो एल एच एस था, left hand side equal to, left hand side दिया हुआ था A square plus B square is to A square minus B square. ये लेफ्ट हैंड साइड कौन सा है, यहाँ पे देखिए ये वाला इक्वल टू के जो बायां तरफ है जो लिखा हुआ है वो हो गया लेफ्ट हैंड साइड, ठीक है। इसको लिखेंगे पहले और इसमें से देखेंगे इसका क्या वैल्यू आता है। तो यहाँ पे हम जैसा कि मैंने कहा ए के जगह में हमको क्या लिखना होगा, बी के लिखना होगा। तो यहाँ पे हम लिखेंगे ए के जगह में हम लिखेंगे बी के, बी के, और फिर ए का स्क्वायर है तो इसका भी स्क्वायर हो जाएगा, फिर प्लस बी के जगह में, चूँकि यहाँ देखिए हमें ए और सी का ही वैल्यू या मान है इसलिए बी का कोई मान नहीं है तो बी स्क्वायर उसी तरह लिखेंगे, ठीक है। ये हो गया। इसके बाद ये फर्स्ट ब्रैकेट है तो चूँकि हमने पहले ही फर्स्ट ब्रैकेट इस्तेमाल कर लिया है तो अब इसको घेरने के लिए हम सेकेंड ब्रैकेट इस्तेमाल कर लेंगे, ओके। फिर इस टू यहाँ पर भी उसी तरह लिखेंगे हम, ए के जगह में बी के लिखेंगे, बी के, फिर इसका स्क्वायर हो जाएगा मतलब इसका होल स्क्वायर, फिर माइनस बी स्क्वायर है तो बी स्क्वायर उसी तरह लिख लेंगे हम, इसको भी हम सेकंड ब्रैकेट कर देंगे। इसके बाद क्या काम है कि हमें फर्स्ट ब्रैकेट को अंदर में खोलना पड़ेगा। तो बी के का होल स्क्वायर कितना होगा, तो बी का स्क्वायर अलग हो जाएगा, बी स्क्वायर, के का स्क्वायर अलग हो जाएगा, के स्क्वायर, फिर प्लस बी स्क्वायर, ठीक है। अभी ये अंदर का फर्स्ट ब्रैकेट हट गया तो इसको हम से बाहर में फर्स्ट ब्रैकेट कर लेंगे, सेकंड ब्रैकेट को हटा देंगे इस टू। यहाँ पर भी हम इसी तरह कर लेंगे, B square K square minus बी स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। इसको सेकेंड फर्स्ट ब्रैकेट में घेर लेंगे। ये मैंने रेशियो ही रहने दिया है, ठीक है। आप ए, अगर हम यहाँ पर भी एक चाहे तो इसको जो है हम बटा में कर सकते हैं, यानी ये वाला ऊपर में और ये वाला नीचे में। यहाँ से अब हम देखिए इन दोनों में बी स्क्वायर कॉमन होगा ना, बी स्क्वायर कॉमन ले लेंगे, दोनों में बी स्क्वायर है तो यहाँ क्या बच जाएगा, बी स्क्वायर बाहर कॉमन आ गया, यहाँ बचेगा के स्क्वायर, फिर प्लस यहाँ पर बी स्क्वायर बाहर कॉमन आ गया, यहाँ वन होगा, ओके इस टू इन दोनों में भी देखिए बी स्क्वायर दोनों में बी स्क्वायर कॉमन आ जाएगा, तो यहाँ पे क्या होगा, बी स्क्वायर कॉमन आया, बचेगा के स्क्वायर, यहाँ बी स्क्वायर कॉमन आ गया, यहाँ पे हो जाएगा वन, क्योंकि ये जो हम कॉमन लेते हैं तो यहाँ पे हमको डिवाइड करना पड़ता है, तकसीम या भाग करना पड़ता है, तो बी स्क्वायर से बी स्क्वायर को हम तकसीम या भाग करेंगे तो एक होगा, ठीक है, ये कॉमन का मतलब हो गया। अब देखिए इन दोनों में जो है ये रेशियो है और यहाँ पर भी बी स्क्वायर इंटू है, इसके साथ ब्रैकेट के साथ, यहाँ भी ब्रैकेट के साथ बी स्क्वायर इंटू है, तो दोनों तरफ से बी स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बच जाएगा, K square plus one is to, यहाँ पे हो जाएगा के स्क्वायर माइनस वन, ठीक है। तो ये हो जाएगा। अब ये ऐसा नहीं कि के स्क्वायर के स्क्वायर कट जाएगा, क्योंकि इसमें प्लस जुड़ा हुआ है, इसमें माइनस है, यहाँ पे के स्क्वायर के स्क्वायर नहीं कट सकता, ठीक है। इतना तक ही ये होगा। यानी ये जो एल एच एस हमने लिखा लेफ्ट हैंड साइड, इसमें ए और सी का वैल्यू या मान बैठाने के बाद जो कुछ आया इसमें और कोई ए बी सी नहीं है, बल्कि सिर्फ के है, ठीक है। ये एल एच एस हम इतना करके छोड़ देंगे। इसके बाद आर एच एस में भी हम इसी तरह करेंगे, ठीक है। इसको अगर हम चाहते तो यहाँ से हम बटा करके भी बना सकते हैं, लेकिन मैंने अभी फ़िलहाल नहीं बनाया, नेक्स्ट क्वेश्चन में बना लेंगे हम, बटा करके भी बनाया जाता है इसको। आर एच एस कर लें, आर एच एस कितना है, R H S equal to दिया हुआ है A C plus B D, A C plus B D is to A C minus B D, A C minus B D, okay. यहाँ भी हम वैल्यू पुट करेंगे इसी तरह से, ए के जगह में हम पुट करेंगे बी के, यहाँ पे ए के जगह में हो जाएगा बी के, और ए के साथ इंटू ए सी, सी के जगह में क्या पुट करेंगे डी के, तो यहाँ पर इंटू होगा, इंटू के लिए हम यहाँ पॉइंट इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। बी सी मतलब डी के, ओके। फिर प्लस बी और डी है यहाँ पर, तो बी और डी का तो वैल्यू नहीं, ए का वैल्यू है, सी का वैल्यू है, तो बी डी को हम उसी तरह लिख देंगे बी डी, और इसको ब्रैकेट में फर्स्ट ब्रैकेट में लिखेंगे। फिर इसी तरह इस टू, इसको भी उसी तरह लिखेंगे, सेम होगा, सिर्फ बीच में माइनस हो जाएगा। ए के जगह में हो जाएगा बी के इंटू सी के जगह में हो जाएगा डी के, फिर माइनस बी डी, ओके। इसके बाद ये देखिए कितना हो रहा है, इन दोनों को इंटू करेंगे कितना होगा बी डी और के के इंटू हो जाएगा तो के स्क्वायर हो जाएगा, तो बी डी के स्क्वायर फिर प्लस बी डी, ये हो गया इस टू, यहाँ पर भी इंटू करेंगे उसी तरह हो जाएगा बी डी के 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 स्क्वायर हो जाएगा माइनस बी डी। अब देखिए इन दोनों में ना बी डी कॉमन आएगा, यहाँ भी बी डी है यहाँ भी बी डी है, तो बी डी बाहर कॉमन निकाल लेंगे, तो बी डी हो गया कॉमन बाहर आ गया, तो यहाँ बचेगा के स्क्वायर प्लस यहाँ से बी डी बाहर आ गया, यहाँ वन होगा इस टू, यहाँ पर भी बी डी कॉमन आएगा तो यहाँ पे लिख लेते इस टू, यहाँ पे बी डी कॉमन आएगा, तो यहाँ के स्क्वायर और यहाँ पर बी डी बाहर आ गया, यहाँ वन होगा। अब इन दोनों में देखिए यहाँ भी बी डी और यहाँ भी बी डी इंटू है ब्रैकेट के साथ, यहाँ ब्रैकेट के साथ, इन दोनों तरफ इस टू यहाँ बीच में है, तो यहाँ से बी डी यहाँ बी डी कट जाएगा रेशियो में, तो बचेगा यहाँ पे क्या, के स्क्वायर प्लस वन ब्रैकेट में इस टू, यहाँ पर होगा के स्क्वायर माइनस वन, ये हो गया आर एच एस। अब देखिए एल एच एस का वैल्यू ये और आर एच एस का वैल्यू ये, ये दोनों देखिए बिल्कुल सेम हो गया है ना, K square plus one is to K square minus one, यहाँ भी K square plus one is to K square minus one, तो दोनों सेम हो गया, मतलब एल एच एस और आर एच एस दोनों सेम हो गया, इसलिए हम लिखेंगे L H S equal to R H S, left hand side equal to right hand side. जो हमें दिखाना था कि जो लेफ्ट हैंड साइड है और राइट हैंड साइड है वो दोनों सेम होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए, तो दोनों इक्वल आ रहा है, दोनों का वैल्यू सेम है, इसलिए यहाँ से ये प्रूव्ड हो गया। प्रूव्ड लिखेंगे यानी साबित हो गया, या फिर जैसा क्वेश्चन में लिखा हुआ वो भी लिख सकते हैं, शॉर्ट लिखा हुआ था, शो यानी दिखाओ, तो शॉर्ट भी लिख सकते हैं, ठीक है। अब जो चाहे वो लिख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये भी सही है, ये भी सही है, ओके। और मैंने यहाँ पे शुरू के क्वेश्चन में ही इसको बटा से नहीं बनाया, यहाँ पे इसको ऊपर बटा इसको नीचे लिख कर भी हम बना सकते थे, तो नेक्स्ट क्वेश्चन में हम बनाते हैं, ओके। अब इसी तरह वन का जो टू है वो है A square plus A B plus B square is to A square minus A B plus B square, इसको इक्वल दिखाना पड़ेगा, बराबर दिखाना पड़ेगा इसके, C square plus C D plus D square is to C square minus C D plus D square. इसके लिए भी हमें यही वाला इस्तेमाल करना है, A is to B equal to C is to D, okay. तो ये सवाल उतार लिया हमने, ठीक है। इसके लिए भी हमें यही यूज़ करेंगे जो अभी मैंने दिखाया था, ये हम सेम चीज़ लिखेंगे इसी तरह से, ये लिखेंगे, ये लाइन लिखेंगे और इसी तरह ए इक्वल टू बी के लिखेंगे और सी इक्वल टू डी के लिखेंगे, ओके। तो इतना तक आप उतार लीजिएगा, उसको लिख लीजिएगा, उसके बाद से मैं बनाने वाला हूँ। तो इसके बाद से ये एल एच एस होगा, L H S equal to कितना होगा, ये वाला। तो इसको अगर हम बटा में लिखना चाहे तो बटा में लिखेंगे तो ये क्या हो जाएगा, A square plus A B plus B square, ये और इस टू के बाद वाला ये नीचे आ जाएगा, बटा A square minus A B plus B square, ठीक है? आप इस तरह से एक डायरेक्ट भी लिख सकते हैं और चाहे तो एक मरतबा इसको लिखने के बाद आप इस तरह बटा में लिख सकते हैं। दोनों तरीक़ा से आप कर सकते हैं, इस तरह से भी कर सकते हैं और इस तरह बटा करके भी कर सकते हैं। तो बटा में हम लिख लिए एल एच एस, अब इसका वैल्यू पुट करेंगे हम। तो ए के जगह में हम क्या लिखेंगे, बी के, तो यहाँ पे हो जाएगा बटा ये बी के का स्क्वायर हो जाएगा, बी के का होल स्क्वायर प्लस ए के जगह में बी के इंटू बी उसी तरह रहेगा क्योंकि बी का वैल्यू नहीं है, प्लस बी के जगह में हो जाएगा उसी तरह बी स्क्वायर उसी तरह रहेगा। फिर नीचे भी उसी तरह लिखेंगे, ए के जगह में बी के इसका स्क्वायर हो जाएगा माइनस ए के जगह में बी के इंटू, यहाँ इंटू है फिर बी फिर प्लस बी स्क्वायर उसी तरह से। तो ये इक्वल टू कितना होगा, बी के का होल स्क्वायर कितना हो जाएगा, बी स्क्वायर के स्क्वायर, दोनों में स्क्वायर हो जाएगा, प्लस इन दोनों को इंटू करेंगे तो बी बी इंटू हो जाएगा बी स्क्वायर के, फिर प्लस बी स्क्वायर होगा, बटा नीचे में उसी तरह से होगा बी स्क्वायर के स्क्वायर, सिर्फ एक माइनस का फ़र्क है, यहाँ माइनस हो जाएगा, ये दोनों भी इंटू होकर बी स्क्वायर के होगा और ये भी हो जाएगा बी स्क्वायर। सेम ऊपर वाला नीचे वाला सेम है, सिर्फ यहाँ प्लस है यहाँ माइनस है। इसके बाद अब हम क्या करेंगे, देखिए ऊपर में कॉमन आएगा, यहाँ भी बी स्क्वायर, यहाँ भी बी स्क्वायर, यहाँ भी बी स्क्वायर, तो बी स्क्वायर कॉमन ले लेंगे। तो यहाँ पे जो बचेगा उसको ब्रैकेट में लिखेंगे, यहाँ बी स्क्वायर बाहर कॉमन आ गया, यहाँ बचेगा के स्क्वायर, फिर प्लस बी स्क्वायर यहाँ से भी बाहर कॉमन आ गया के बचेगा, यहाँ से बी स्क्वायर पूरा कॉमन आ गया वन होगा, ठीक है, बटा नीचे में, क्योंकि बी स्क्वायर से बी स्क्वायर को हम डिवाइड करके लिख रहे हैं, तकसीम करके, तो वन होगा। यहाँ भी नीचे बी स्क्वायर कॉमन आएगा, देखिए नीचे में, तो बी स्क्वायर कॉमन लेंगे, यहाँ पे क्या हो जाएगा के स्क्वायर, यहाँ से बी स्क्वायर फिर माइनस है, यहाँ से बी स्क्वायर कॉमन आ गया के, फिर प्लस है यहाँ, फिर बी स्क्वायर कॉमन आ गया वन, ये हो गया। अब ये ब्रैकेट के बाहर में ये बी स्क्वायर इंटू हो गया, यहाँ भी ब्रैकेट के बाहर में बी स्क्वायर इंटू हो गया, तो ये ऊपर नीचे हम काट सकते हैं बी स्क्वायर को। तो क्या आ गया, ये ऊपर में के स्क्वायर प्लस के प्लस वन और नीचे में भी आ गया के स्क्वायर माइनस के प्लस वन, ये हो गया हमारा एल एच एस, ठीक है। यहाँ पे अब ऊपर नीचे नहीं काट सकते क्योंकि कोई सोचेगा कि इसको इसको हम काट देंगे, इसको इसको काट देंगे, इसको इसको काट दे, ऐसा नहीं हो सकता क्योंकि यहाँ प्लस इसके साथ कुछ जुड़ा हुआ है, यहाँ पे कुछ जुड़ा हुआ है, कुछ घटा हुआ है, तो ऐसे में ऊपर नीचे नहीं काट सकते जब तक इंटू ना हो। इंटू में रहेगा जब तक नहीं, तब तक नहीं काट सकते। ओके, तो ये एल एच एस इतना ही करके छोड़ देंगे। इसी तरह आर एच एस करेंगे हम, आर एच एस में ये बटा ये हो जाएगा, है ना? रेशियो में ये ऊपर, ये नीचे। तो ये हो जाएगा C square plus C D plus D square ये वाला ऊपर में बटा इस टू के बाद वाला जो है ये नीचे में। C square minus C D plus D square. इसके बाद वैल्यू पुट करेंगे सी के जगह में क्या वैल्यू पुट करेंगे? सी के जगह में डी के, जिसे मैंने यहाँ पे दिखाया था आपको, सी के जगह में डी के। यहाँ पे ए और बी नहीं है, सी और डी है। ये सी के जगह में हो जाएगा डी के, उसका फिर स्क्वायर होगा, यानी इसका होल स्क्वायर। फिर प्लस सी के जगह में डी के इंटू, यहाँ पे इंटू फिर डी, फिर प्लस डी स्क्वायर उसी तरह लिखेंगे, क्योंकि डी स्क्वायर का कोई वैल्यू नहीं है। नीचे में भी सेम होगा, सिर्फ यहाँ माइनस होगा, यानी सी के जगह में डी के का स्क्वायर फिर माइनस, इसी तरह होगा D K into D plus D square. ये बराबर कितना होगा, देखिए ब्रैकेट को खोलेंगे, यहाँ पर दोनों को ब्रैकेट को खोलेंगे हम, तो ये खोलेगा कितना होगा, डी स्क्वायर के स्क्वायर, फिर प्लस ये डी के इंटू डी कितना होगा, D D D square K, फिर प्लस डी स्क्वायर उसी तरह। नीचे में भी सेम होगा, सिर्फ यहाँ माइनस होगा, डी स्क्वायर के स्क्वायर उसी तरह से, फिर यहाँ माइनस हो जाएगा, ये हो जाएगा डी स्क्वायर के, फिर प्लस डी स्क्वायर। अब देखिए यहाँ ऊपर में ना तीनों में डी स्क्वायर है तो डी स्क्वायर कॉमन आ जाएगा, यहाँ भी डी स्क्वायर, यहाँ भी डी स्क्वायर, यहाँ भी डी स्क्वायर, जो सब में वही कॉमन होगा तो डी स्क्वायर कॉमन लेंगे, जो बचेगा ब्रैकेट में लिखेंगे। यहाँ के स्क्वायर बच गया, डी स्क्वायर बाहर आया, के स्क्वायर बचा, फिर प्लस यहाँ से डी स्क्वायर बाहर कॉमन आ गया, के बचा, फिर प्लस यहाँ से डी स्क्वायर कॉमन आ गया, वन बच वन रहेगा। नीचे भी उसी तरह D square D square D square common होगा, यहाँ बचेगा के स्क्वायर माइनस यहाँ पे डी स्क्वायर बाहर आ गया, यहाँ के बचेगा, फिर प्लस यहाँ डी स्क्वायर कॉमन बाहर आया, वन होगा, ठीक है ना। के भी कॉमन आता कब, अगर तीनों में के होता तब, ओके। अब यहाँ भी इसी तरह जैसे यहाँ कटा था बाहर में, यहाँ भी इंटू ए ब्रैकेट के साथ इंटू ए डी स्क्वायर, यहाँ भी ब्रैकेट के साथ इंटू ए डी स्क्वायर, ये कट जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। तो क्या हुआ, यहाँ पर भी ऊपर में बचा K square plus K plus one और नीचे में K square minus K plus one. अब देखिए एल एच एस का जो वैल्यू आया था ये वैल्यू और आर एच एस का जो वैल्यू आया ये दोनों देखिए बिल्कुल सेम है, है ना। ऊपर में K square plus K plus one, नीचे में K square minus K plus one, यहाँ भी सेम है। तो यहाँ से प्रूफ हो गया, इसलिए L H S equal to R H S proved, यानी साबित हो गया, ठीक है। तो इतना ही हमें इस तरह से दिखाना है।
इसके बाद वन का three root over A square plus C square is to root over B square plus D square equals to दिखाना होगा। P A plus Q C is to P B plus Q D इसके बराबर दिखाना होगा। सेम इसी तरह इसको यूज़ करना पड़ेगा। तो देखिए स्टूडेंट्स, जो क्वेश्चन था हमने लिख लिया यहाँ पे, और जिस तरह में करना था A is to B equal to C is to D, ये क्वेश्चन में दिया हुआ था, इसको के मानकर ए इक्वल टू आएगा बी के और सी इक्वल टू हो जाएगा डी के। ओके, इसके बाद हमें एल एच एस लिखना है, लेफ्ट हैंड साइड। तो लेफ्ट हैंड साइड क्या है, इक्वल इक्वल टू के इधर वाला लेफ्ट हैंड साइड होगा, इसको हमने लिख लिया यहाँ पे। इसके बाद हम यहाँ पे वैल्यू पुट करके बनाएंगे, तो कितना होगा इसको करें, इसको बटा में लिख लेंगे हम, तो ये ऊपर में हो जाएगा root over A square plus C square बटा ये वाला नीचे हो जाएगा root over B square plus D square. Okay, इसके बाद वैल्यू पुट करेंगे हम, इक्वल टू ए के जगह में बी के लिखेंगे हम, रूट ओवर उसी तरह रहेगा, ए के जगह में बी के हो जाएगा, उसका फिर स्क्वायर है उसका स्क्वायर, फिर प्लस सी के जगह में हो जाएगा डी के, इसका भी स्क्वायर है तो यहाँ इसका होल स्क्वायर होगा। नीचे में उसी तरह बी का वैल्यू नहीं है तो इसको हम बी स्क्वायर उसी तरह लिख लेंगे, प्लस डी स्क्वायर भी उसी तरह लिख लेंगे क्योंकि इसका भी कोई वैल्यू नहीं है। वैल्यू किसका है, ए और सी का, ए और सी का। तो बी इक्वल टू कितना होगा, यहाँ पे ऊपर में हम ब्रैकेट को खोलते हैं पहले, तो ये बी के का स्क्वायर कितना हो जाएगा, बी स्क्वायर के स्क्वायर, फिर प्लस ये डी के का स्क्वायर हो जाएगा D square K square. Okay, और नीचे में जिस तरह उसी तरह लिखेंगे B square plus D square. इसके बाद ये देखें इन दोनों में कॉमन क्या आएगा, देखिए यहाँ भी के स्क्वायर है यहाँ भी के स्क्वायर, तो इन दोनों में के स्क्वायर बाहर कॉमन आ जाएगा, तो ये रूट के अंदर ही कॉमन होगा। के स्क्वायर कॉमन लेंगे तो यहाँ क्या होगा, उसको ब्रैकेट में लिखेंगे, यहाँ हो जाएगा B square plus K square बाहर कॉमन आ गया, यहाँ बचेगा बी स्क्वायर, फिर प्लस यहाँ भी के स्क्वायर बाहर कॉमन आ गया, बचेगा डी स्क्वायर, और नीचे में जिस तरह है उसी तरह लिखेंगे B square plus D square. अब देखिए रूट है, रूट के अंदर में के स्क्वायर इंटू ये वाला है, ये दोनों इंटू है आपस में, यहाँ इंटू है, तो जो के स्क्वायर है ना, सिर्फ ये ओनली के स्क्वायर है, इसका जब रूट हम कर रहे हैं तो हमें पता है कि स्क्वायर का रूट होने से वो स्क्वायर हट जाता है और ये चीज़ जो है ये रूट से बाहर आ जाता है। तो ये क्या हो जाएगा? के स्क्वायर इसका रूट जो है यहाँ इंटू है तो ये के स्क्वायर का रूट हो जाएगा सिर्फ़ के ओनली क्या हो जाएगा ये के इसका स्क्वायर का रूट होने से स्क्वायर हट जाता है। तो ये सिर्फ़ के हो जाएगा और ये दोनों जो है एक आपस में प्लस में है, इसलिए ये दोनों का अलग अलग रूट नहीं होगा, बल्कि ये रूट के अंदर ही रहेगा। ये कितना हो जाएगा? B square plus D square. बहुत सारे स्टूडेंट्स इसमें गलती कर जाते हैं। वो क्या करते हैं ना, B square plus D square का रूट देखते हैं तो वो कर देते हैं बी प्लस डी, यानी उसका इसका स्क्वायर हटा देते हैं, इसका स्क्वायर हटा देते हैं, बी प्लस डी लिख देते हैं। ये गलत हो जाएगा क्योंकि यहाँ बीच में प्लस है, ये दोनों आपस में जुड़े हुए हैं। तो ऐसा में अलग अलग ये नहीं होता, मतलब आप इस तरह नहीं कर सकते कि आप सोच रहे होंगे कि B square plus D square का रूट है इस तरह से, तो हम इसको लिख देंगे बी प्लस डी, इसका इसका स्क्वायर हटा देंगे, इसका स्क्वायर हटा देंगे, ऐसा नहीं होता है, ये गलत हो जाएगा, ओके? क्योंकि यहाँ प्लस है आपस में, प्लस हो या माइनस हो उसी तरह रह जाएगा। और नीचे में उसी तरह लिखेंगे B square plus D square. हाँ ये इसके साथ इंटू था के स्क्वायर, तो ये इसका स्क्वायर रूट हो जाएगा, ठीक है, वर्गमूल हो जाएगा, ये सिर्फ़ के हो जाएगा। अब देखिए यहाँ के इंटू ये हो गया, यहाँ पे इंटू है और ये ये दोनों देखिए बिल्कुल सेम हो गया है ना, रूट के अंदर ये भी जो है, यहाँ भी रूट के अंदर वही सेम है, तो ये दोनों हम कैंसिल कर सकते हैं इस तरह से। तो ये कैंसिल हो जाएगा तो कितना आ जाएगा, ओनली के बचेगा। ये हो गया L H S, left hand side. Left hand side का वैल्यू आ गया के। अब इसी तरह हम राइट हैंड साइड करेंगे, इस तरफ़ कर लेते हैं राइट हैंड साइड, चाहे तो आप बीच में एक लाइन भी इस तरह खींच सकते हैं। राइट हैंड साइड में क्या दिया हुआ है, ये दिया हुआ राइट हैंड साइड में P A plus Q C is to P B plus Q D. तो इसको भी हम इसी तरह बटा में लिख लेते हैं एक बार, P A plus Q C ये ऊपर में हो जाएगा बटा ये नीचे हो जाएगा इस टू के बाद वाला P B plus Q D, okay. इसके बाद यहाँ वैल्यू पुट करेंगे हम, पहले ये लाइन खींच लेंगे। पी के जगह में वैल्यू पुट, पी का तो कोई वैल्यू है नहीं, ए का वैल्यू है, ए मतलब हो जाएगा बी के, तो ये पी उसी तरह रहने देंगे हम, पी इंटू या इंटू ए, ए मतलब बी के, फिर प्लस यहाँ प्लस क्यू उसी तरह रहेगा और सी मतलब हो जाएगा डी के, ठीक है। और नीचे में भी उसी तरह से होगा, पी उसी तरह रहेगा और बी उसी तरह रह जाएगा, पी बी, तो पी और बी दोनों में से किसी का वैल्यू नहीं है, फिर क्यू और डी भी उसी तरह रह जाएगा। तो देखिए ये कितना होगा, ऊपर में पी बी के इंटू हो गया ना तीनों, तो ये पी बी के हो जाएगा। अगर हम इंटू करके रखना चाहे तो भी करके रख सकते हैं, पी बी के, यहाँ पे हो जाएगा क्यू डी के, और नीचे में हो जाएगा P B plus Q D okay अब देखिए यहाँ पर ऊपर में ना इन दोनों में सिर्फ़ के कॉमन होगा, दोनों में के है, के कॉमन हो जाएगा तो के बाहर कॉमन ले लेंगे, कितना होगा यहाँ पे? यहाँ बचेगा पी बी और यहाँ के कॉमन आ गया, यहाँ बचेगा क्यू डी और नीचे में क्या रहेगा? नीचे में जो है वो सेम होगा P B plus Q D अब देखिए के ब्रैकेट के साथ के इंटू है, ये देखिए ये वाला और ये वाला बिल्कुल सेम है P B plus Q D यहाँ भी P B plus Q D ये कैंसिल हो जाएगा पूरा, इस तरह से कैंसिल कर देंगे। तो क्या हो गया यहाँ पर भी सिर्फ़ के तो आर एच एस जो हुआ राइट हैंड साइड उसका वैल्यू भी कितना आ गया? के आ गया, ठीक है? आर एच एस का वैल्यू तो हम देखिए यहाँ पर एल एच एस का वैल्यू भी के आया और आर एच एस का वैल्यू भी के आया, इसलिए हम लिख सकते हैं left hand side equal to right hand side. इस तरह आपको एल एच एस और आर एच एस दोनों बिल्कुल सेम वैल्यू ला करके दिखाना पड़ेगा। ये हो गया प्रूफ्ड। ओके तो उम्मीद करता हूँ आपको के मेथड समझ में आया होगा कि किस तरह से हमें एल एच एस और आर एच एस को इक्वल दिखाना पड़ेगा। ओके।